फोटो पे प्राइवेसी पासवर्ड लॉक लगा है और आपको मैं एक ट्रिक बताऊंगा जिससे आपको प्राइवेसी पासवर्ड लॉक खोलना भी नहीं पड़ेगा। आप उसका पासवर्ड भूल गए हो कोई बात नहीं, आप फिर भी उस फोटो को देख पाओगे। ऐसा मैं आपके लिए एक नया ट्रिक लेके आया हूँ। सिंपल तरीका में मैं आपको बताऊं तो आज मैं आपको कुछ ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं जिससे कोई भी एप्लीकेशन पे ऐप लगा हो, फोटो पे, गैलरी पे, फाइल मैनेजर पे, कहीं भी प्राइवेसी पासवर्ड लॉक लगा हो, ऐप लॉक लगा हो, कुछ भी लगा हो और आपको फोटो चाहिए तो आप उस फोटो को ले पाओगे। कैसे ले पाओगे वो अभी इस वीडियो में हम देखते हैं। देखो एक्चुअली होता क्या है, आप सब अपने ऐप लॉक पे प्राइवेसी पासवर्ड लगा करके भूल जाते हो, पासवर्ड पासवर्ड याद ही नहीं रहता। और अगर हम पासवर्ड को लॉक खोलते हैं तो हमें फ़ोन रीसेट करना पड़ता है। तो हमें रीसेट करने का भी ज़रूरत नहीं है, हमें लॉक खोलने का भी ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट मैं आपको जो ट्रिक बता रहा हूँ उससे आपको फ़ोटो जो है वो मिल जाएगा। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो पहले तो फटाक से इस वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि मैं आपके लिए कुछ ऐसा ट्रिक लेके आया हूँ तो काफ़ी मज़ेदार है भाई, तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दो। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो अभी ध्यान से देख लो, हमारा ये फोटो वाला एप्लीकेशन जो है वो लॉक है। अभी यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, इसका पासवर्ड मुझे नहीं पता है, पासवर्ड लगा के मैंने भूल गया है। और यहाँ पे लिख के आ रहा है enter privacy password to open photo. लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, मुझे पासवर्ड डालने का भी ज़रूरत नहीं है। पासवर्ड हम भूल गए तो भूल गए, हम फोटो को वापस ले सकते हैं, देख सकते हैं सब कुछ। तो कैसे करना है इसके लिए आपको खोलना है गूगल क्रोम ब्राउजर। देखो भाई, सबका फोटो वगैरह लॉक रहता है, गूगल क्रोम किसी का लॉक नहीं रहता है। तो आपको गूगल क्रोम पे आना है, यहाँ पे सर्च कर लेना है F I L A file ratio triple slash one two triple slash, फिर लिखना है एस डी कार्ड, फिर एक और स्लैश देना है। बस ये चीज़ें आपको जो है वो लिखना है। यहाँ पे ध्यान से देख लो भाई, ये चीज़ें लिख दो और लिखने के बाद सर्च कर दो। सर्च करोगे देखो डायरेक्ट यहाँ पे फाइल जो है वो खुल चुका है इस फोन का। इसके बाद यहाँ पे मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, यहाँ पे डी सी I am में चलना है। डी सी I am में कैमरा का फोटो जो भी रहता है वो देखना है, तो यहाँ पे देख पा रहे होगे कैमरा का फोटो, मूवी, एल्बम सब कुछ यहाँ पे। चलो कैमरा का हम देखते हैं। यहाँ पे देखो कुछ वीडियो रिकॉर्डिंग है जो मैंने किया है इस फोन से, अपने यूट्यूब चैनल का वीडियो शूट करता हूँ मैं इसी फ़ोन से। तो यहाँ पे देख पा रहे होगे ये वीडियो है, यहाँ पे डायरेक्ट देख लो भाई, फोटो वीडियो सब कुछ आप देख पाओगे यहाँ पे डायरेक्ट एक क्लिक में। चलो एक दो फोटो भी हम कहीं किसी का देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे चलो मीबी पे कुछ, ये सॉरी ये कॉलेज खुल गया, मीबी मीबी एप्लीकेशन पे कुछ फोटोज़ वगैरह या फिर वीडियोज़ वगैरह है। तो ये वीडियोज़ देखो, वीडियोज़ है मीबी पे जो हम इसे देख पाएंगे। देख लो यहाँ पर देख पा रहे हो गाइस। सो कॉपीराइट के इशू के कारण मैं इसे बैक कर देता हूँ, वरना हमारे चैनल पे स्ट्राइक आ सकता है। स्क्रीनशॉट देखते हैं, स्क्रीनशॉट कुछ है या ओ भाई बहुत सारा स्क्रीनशॉट है जो देख पा रहे हो यहाँ पे, ये सब स्क्रीनशॉट है। यहाँ पे उल्टा लिया गया है कुछ स्क्रीनशॉट, ये देख पा रहे हो ये स्क्रीनशॉट है, मतलब सब कुछ हम देख पा रहे हैं। और यहाँ पे देख लो हमारा फोटो, ये जो फोटो है हमारा एप्लीकेशन वो लॉक है भाई, ये देख पा रहे होगे ये लॉक है, इसका पासवर्ड मुझे नहीं पता है। तो कैसा लगा ट्रिक गाइस, जल्दी से कमेंट में जल्दी से बताओ हमें। और आपको मैंने ये वीडियो में यही बताया कि बिना पासवर्ड डाले प्राइवेसी पासवर्ड लॉक भूल भी गए हो, कोई दिक्कत नहीं, आप किसी का भी फोटो देख सकते हो इस ट्रिक के हेल्प से।